वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ABR coaching centre में। दोस्तों, पारिस्थितिकी तंत्र का जो कि चौथा भाग हम लेके आए हैं राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य के बारे में। तो देखिए, आज का फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है, मानस राष्ट्रीय उद्यान और काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो ये दोनों असम में स्थित हैं। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान को किस वर्ष आरक्षित वन घोषित किया गया था? तो 1908 में काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान को जो है आरक्षित वन घोषित किया गया था। भारत में कौन सा अभ्यारण्य गैंडे के लिए प्रसिद्ध है और यह किस राज्य में स्थित है? तो जो है गैंडे के लिए प्रसिद्ध अभ्यारण्य है काजीरंगा अभ्यारण्य और यह कहाँ पे है? असम में स्थित है। किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में एक सींग वाले गैंडे यानी कि भारतीय गैंडे का प्राकृतिक आवास है? तो असम में है। नेक्स्ट है बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान और नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित हैं? तो ये दोनों कर्नाटक में स्थित हैं। भारत में स्थापित पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा? तो जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान जो कि उत्तराखंड में स्थित है। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान और पन्ना राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित हैं? तो ये मध्य प्रदेश में स्थित हैं। नेक्स्ट है, न केवल भारत के बल्कि दुनिया के सबसे बड़ा मैंग्रोव वन कौन सा है? तो सुंदरवन है। भारत के सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान से सटा सुंदरवन रिजर्व फॉरेस्ट यानी कि एसआरएफ किस पड़ोसी देश में स्थित है? तो यह बांग्लादेश में स्थित है। कौन सा? सुंदरवन रिजर्व फॉरेस्ट यानी कि एसआरएफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसको यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों की सूची में शामिल किया गया है? तो सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान को जो है यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों में जो सूची है उनकी उसमें शामिल किया गया है। गिर राष्ट्रीय उद्यान और गिर जंगल कहाँ स्थित है? तो ये दोनों गुजरात में है। गिर राष्ट्रीय उद्यान अपने जो है किसके लिए जाना जाता है? तो एशियाई शेर के लिए जाना जाता है। किश्तवाड़ा राष्ट्रीय उद्यान और दाचीगाम अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो यह जम्मू कश्मीर में स्थित है। नेक्स्ट है, एकमात्र अभ्यारण्य कौन सा है जहाँ कश्मीरी हिरण पाए जाते हैं? तो दाचीगाम अभ्यारण्य है जो एकमात्र ऐसा अभ्यारण्य है जहाँ पर कश्मीरी हिरण पाए जाते हैं। वन्य जीवों के कल्याण के लिए आरक्षित क्षेत्र जिसमें मानव हस्तक्षेप निषिद्ध है, जो क्या कहलाता है? तो यह राष्ट्रीय उद्यान कहलाता है। नामदफा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो यह अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो यह भागलपुर में स्थित है। कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में? तो यह छत्तीसगढ़ में स्थित है। गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो यह भी छत्तीसगढ़ में स्थित है। कौन से कौन से? कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान और गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ में दोनों स्थित हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, नेपाल में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान भारत के वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान की निरंतरता है? तो चितवन राष्ट्रीय उद्यान है जो वो भारत के वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान की निरंतरता है। कौन कहाँ पे है? नेपाल में है।
नेक्स्ट है, भारत के बायोस्फीयर रिजर्व के संदर्भ में जो है बायोस्फीयर रिजर्व नहीं है, तो दाचीगाम जो है एक बायोस्फीयर रिजर्व नहीं है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है जो उत्तर प्रदेश में स्थित है? तो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान उत्तर प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट है, असम में मानस अभ्यारण्य किसके लिए जाना जाता है? तो जो असम में मानस अभ्यारण्य है हाथियों के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केरल का पहला हाथी अभ्यारण्य कौन सा है? तो गुरुवायूर मंदिर जो है केरल का पहला हाथी अभ्यारण्य है। प्रोजेक्ट एलिफेंट को भारत में किस वर्ष में लॉन्च किया गया था? तो उन्नीस सौ बानवे में लॉन्च किया गया था। ग्रेट हिमालयन National park कहाँ स्थित है? तो यह हिमाचल प्रदेश में स्थित है। प्रवाल भित्तियों के संरक्षण के लिए भारत सरकार ने जो है किसको मरीन पार्क घोषित किया? तो कच्छ की खाड़ी को क्या किया है? मरीन पार्क घोषित किया है प्रवाल भित्तियों के संरक्षण के लिए। किसने किया है? यह भारत सरकार ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांदीपुर मयूर अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो यह कर्नाटक में स्थित है। नेक्स्ट है, ब्रह्मगिरी वन्य जीव अभ्यारण्य कर्नाटक के किस जिले में स्थित है? तो कोडागू में स्थित है। भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान जिसे 1936 में स्थापित किया गया था, इसका क्या नाम है? तो हैली National park है। कब जो स्थापित किया गया था? 1936 में। और यह क्या है? भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान है। हरियाणा में सबसे प्रसिद्ध पक्षी अभ्यारण्य कौन सा है? तो सुल्तानपुर पक्षी अभ्यारण्य जो है हरियाणा का प्रसिद्ध जो है अभ्यारण्य है। उस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में से एक है जो ओसुडू झील पक्षी अभ्यारण्य के एक हिस्से को जो है समायोजित करता है। तो कहाँ पे है? तो मिजोरम में है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान पूर्वी हिमालय उप क्षेत्र में सबसे बड़ा संरक्षित क्षेत्र है? तो इसमें ऑप्शन दिए गए हैं बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान, नामदफा राष्ट्रीय उद्यान, कीबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान और जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। तो जो है राष्ट्रीय उद्यान पूर्वी हिमालय उप क्षेत्र में सबसे बड़ा संरक्षित क्षेत्र है तो कौन सा है? नामदफा राष्ट्रीय उद्यान है। पिन वैली National park कहाँ स्थित है? तो पिन वैली राष्ट्रीय पार्क जो है हिमाचल प्रदेश में स्थित है। कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य उत्तर भारत में से एक तीन राज्यों से संरक्षित क्षेत्र है? यह गंभीर रूप से लुप्त प्राय घड़ियाल, लाल मुकुट वाले कछुए और लुप्त प्राय गंगा नदी की डॉल्फिन के लिए प्रसिद्ध है। तो राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य किस किस के लिए प्रसिद्ध है? यह लुप्त प्राय जो घड़ियाल है उनके लिए, लाल मुकुट वाले कुछ कछुए हैं उनके लिए है, और लुप्त प्राय गंगा नदी की जो डॉल्फिन है उसके लिए क्या है? प्रसिद्ध है। कौन सा? राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य।
नेक्स्ट है गर्म पानी अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो यह कार्बी आंगलोंग असम में स्थित है। नेक्स्ट है भारत में आमतौर पर सर्दियों में साइबेरियन क्रेन कहाँ देखे जा सकते हैं? तो केवलादेव घाना अभ्यारण्य में क्या देखे जा सकते हैं? साइबेरियन क्रेन देखे जा सकते हैं। नेक्स्ट है साइलेंट वैली National park भारत के किस राज्य में स्थित है? तो केरल में स्थित है। पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य जो है किस राज्य में स्थित है? तो यह केरल में स्थित है। राष्ट्रीय वनस्पति उद्यान कहाँ स्थित है? तो यह कोलकाता में है। हिम तेंदुए का घर हेमिस राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो लद्दाख में स्थित है। मध्य प्रदेश का शिवपुरी राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए महत्वपूर्ण है? तो जो तेंदुआ और चीतल है उसके लिए प्रसिद्ध है। कौन सा? मध्य प्रदेश का शिवपुरी राष्ट्रीय उद्यान। क्लाउडेड लेपर्ड National park किस राज्य में स्थित है? तो त्रिपुरा में स्थित है। नेक्स्ट है गिर वन जो है किसके लिए विख्यात है? तो गिर वन सिंह अभ्यारण्य के लिए जो है विख्यात है। नेक्स्ट है विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान कीबुल लामजाओ कहाँ स्थित है? तो मणिपुर में स्थित है। नेक्स्ट है भारत में सबसे बड़ा अभ्यारण्य कौन सा? तो नागार्जुन अभ्यारण्य भारत का सबसे बड़ा अभ्यारण्य है। नागरहोल National park जो है किसका बायोस्फीयर रिजर्व का हिस्सा है? तो नीलगिरी बायो रिजर्व का हिस्सा है। कौन सा? नागरहोल National park. नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान जिसे राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान के नाम से भी जाना जाता है, किस राज्य में स्थित एक वन्य जीव अभ्यारण्य है? तो यह कर्नाटक में स्थित है। महात्मा गांधी समुद्री राष्ट्रीय उद्यान किस केंद्र या फिर जो केंद्र शासित प्रदेश है उसमें स्थित है? तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। नेक्स्ट है केरल के थेकडी में स्थित जो है कौन सा प्राकृतिक सुंदरता और समृद्ध जैव विविधता के साथ प्रकृति की प्रचुरता का भी आदर्श उदाहरण है? तो पेरियार वन्य जीव अभ्यारण्य है जो कहाँ पे है? केरल के थेकडी में स्थित है। यह किस लिए प्रसिद्ध है? प्राकृतिक सुंदरता और समृद्ध जैव विविधता के साथ जो है प्रकृति की प्रचुरता का आदर्श का उदाहरण है, इसलिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है रणथंभौर वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो यह राजस्थान में है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 52 की कौन सा अभ्यारण्य भारत में लुप्त प्राय जो है एस्टुरिन मगरमच्छ संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है? तो भितरकनिका वन्यजीव अभ्यारण्य ओडिशा में जो है वह किस लिए प्रसिद्ध है? एस्टुरिन मगरमच्छ संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है। अपने प्राकृतिक परिवेश में वन्य जीव के लिए कानूनी रूप से आरक्षित क्षेत्र को क्या कहते हैं? तो इसको अभ्यारण्य कहा जाता है। कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान सिक्किम में है। मुदुमलाई वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो तमिलनाडु में स्थित है। विश्व प्रसिद्ध सेरेंगेटी National park कहाँ स्थित है? तो तंजानिया में स्थित है।
मुदुमलाई अभ्यारण्य क्यों प्रसिद्ध है? तो यह टाइगर्स के लिए यानी कि शेरों के लिए प्रसिद्ध है। गहीर माथा अभ्यारण्य उड़ीसा में जो है किसके लिए एकमात्र अभ्यारण्य है? तो यह कछुए के लिए एकमात्र अभ्यारण्य है गहीर माथा अभ्यारण्य ओडिशा में। नेक्स्ट है कतर्निया घाट वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो उत्तर प्रदेश में स्थित है। फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान किस में स्थित है? तो उत्तराखंड में स्थित है। कुलिक पक्षी अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो कुलिक पक्षी अभ्यारण्य जो है पश्चिम बंगाल में स्थित है। लेथियन द्वीप वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो यह पश्चिम बंगाल में स्थित है। नेक्स्ट है 2019 तक उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार भारत में कितने राष्ट्रीय उद्यान स्थित हैं? तो 104 राष्ट्रीय उद्यान स्थित हैं। कब तक के जो है 2019 के उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार। नेक्स्ट है, कौन सा राष्ट्रीय उद्यान लोकप्रिय चरित्र मोगली से जुड़ा हुआ है? तो पेंच राष्ट्रीय उद्यान जो है लोकप्रिय चरित्र मोगली से जुड़ा हुआ है। और इसी के साथ आज की क्लास में हमारा इतना ही। लेकिन जिन भी साथी ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सभी से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए घंटी का बटन भी जरूर दबाते हैं। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट क्लास में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, खुशहाल रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।